हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं वास्तविक संख्याएँ। इससे पहले हम लोग क्लास नाइन्थ में भी इसकी कुछ अवधारणाओं को हमने पढ़ा था। इससे आगे आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। इस अध्याय में खास करके यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिदम अर्थात यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम को पढ़ना है। इस अध्याय को पढ़ने से पहले आपको कुछ संख्याओं के बारे में अवश्य जान लेना चाहिए, जैसे भाज्य संख्या क्या है, अभाज्य संख्याएँ क्या है, सम संख्या क्या है, विषम संख्या क्या है, परिमेय संख्या क्या है, अपरिमेय संख्या क्या है। तो इनको आप अगर अच्छे से जानते हैं तो अच्छी बात है, और अगर नहीं जानते हैं तो आप हमारा वीडियो देख सकते हैं। साथ ही साथ हमें विभिन्न संख्याओं के गुणनखंड निकालने भी आने चाहिए और परिमेय संख्या के बारे में भी अच्छे से जानकारी हासिल कर लेना चाहिए। इनमें उनके दशमलव प्रसार जैसे शांत, शांत तथा अशांत आवर्ती और अनावर्ती दोनों के बारे में अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। यूक्लिड विभाजन में हमें समीकरण हल करने होते हैं, इसीलिए समीकरण के बारे में भी आप अच्छे से पढ़ लें। अगर आप नहीं जानते हैं तो हमारा वीडियो देखें। चलिए शुरू करते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का जो है वो है दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्या क्यू और आर विद्यमान है कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहाँ आर जो है ज़ीरो के बराबर या बड़ा है और बी से छोटा है। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का जो इतिहास रहा है वो इस प्रकार से है कि सबसे पहले यूक्लिड एलिमेंट्स की पुस्तक सेवन में किया गया उल्लेख है। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम इसी प्रमेय का अर्थात लेम्मा पर आधारित है। इसे यूक्लिड विभाजन लेम्मा भी कहते हैं। इसे हम अलजबरा के अंतर्गत पढ़ते हैं। अलजबरा जो है एक किताब है हिसाबुल जबर व अल मुकाबला से लिया गया शब्द है। इसे नौवीं सदी के एक फारसी गणितज्ञ अल ख्वारिज्म के नाम से रखा गया है। एल्गोरिदम शब्द जो है इन्हीं के नाम से लिया गया है, इनके सम्मान में रखा गया है। आइए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। इसके लिए उदाहरण हम लोग प्रस्तुत करेंगे और उन उदाहरणों को हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार से इन्हें बनाया जाएगा। एक क्वेश्चन है, जब b बराबर वन तब शेषफल क्या होगा और a क्या होगा।
चलिए इसका हल करते हैं। तो हमें मालूम है भाग एल्गोरिदम क्या है। भाग एल्गोरिदम से हम लोग लिखेंगे ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहाँ ए बराबर one into Q plus R, क्यों? क्योंकि बी यहाँ पर वन है। इसके बाद ए बराबर क्यू प्लस आर हो जाएगा और हम जानते हैं भाग एल्गोरिदम कहता है आर के बारे में, अर्थात शेषफल के बारे में, कि वह ज़ीरो के बराबर या बड़ा होगा और बी से छोटा होगा। इस प्रकार हमें मिलता है कि आर जो होगा ज़ीरो के बराबर या उससे बड़ा होगा और एक से छोटा होगा, इसलिए हमें मिलेगा आर बराबर ज़ीरो। अतः यहाँ पर शेषफल हो गया शून्य अर्थात ज़ीरो। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ए बराबर जो होगा क्यू प्लस आर या ए का रूप जो होगा बराबर हो जाएगा क्यू प्लस आर के, और क्यू प्लस आर जब करेंगे तो आर का वैल्यू यहाँ पर शून्य है अर्थात ज़ीरो है, तो लिखेंगे क्यू प्लस ज़ीरो बराबर क्यू, अर्थात ए बराबर क्यू ही आएगा, ए का रूप जो होगा क्यू के बराबर होगा। एक और उदाहरण देखते हैं, जब बी बराबर दो हो तब शेषफल अर्थात आर और ए बराबर क्या होगा। तो हम जानते हैं कि भाग एल्गोरिदम से इसका हल हम लोग कर सकते हैं। तो भाग एल्गोरिदम क्या है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहाँ आर जो है हमेशा जो है ज़ीरो से बड़ा या बराबर होगा और बी से हमेशा छोटा होगा। इस प्रकार अगर इसे हल किया जाए तो ए बराबर बी क्यू प्लस आर, उसके बाद ए बराबर टू क्यू प्लस आर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ बी बराबर दो है। इसके बाद आर जो होगा ज़ीरो से बड़ा या बराबर होगा और हमेशा बी से छोटा होगा। इस तरह से निकलेगा कि आर जो है ज़ीरो से बराबर या बड़ा और दो से छोटा होगा। इस तरह हम कह सकते हैं कि आर बराबर शून्य होगा या फिर एक होगा। इस तरह से हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि जब शेषफल शून्य लिया जाए तो ए का रूप हो जाएगा टू क्यू प्लस आर के अनुसार बराबर टू क्यू प्लस आर बराबर टू क्यू, या फिर जब शेषफल वन लेते हैं तो ए बराबर हो जाएगा टू क्यू प्लस आर बराबर टू क्यू प्लस वन। इस तरह से हम कह सकते हैं कि ए का जो रूप होगा या तो टू क्यू होगा या फिर टू क्यू प्लस वन होगा। आइए इसे एक और उदाहरण द्वारा समझते हैं। जब बी बराबर थ्री हो तो शेषफल अर्थात आर बराबर क्या हो सकता है और ए बराबर क्या होगा अर्थात ए का रूप क्या क्या हो सकता है। तो इसे हल करेंगे हम लोग। तो हल करने वक्त हम समझ सकते हैं कि हम इसे भाग एल्गोरिदम विधि द्वारा हल करेंगे। भाग एल्गोरिदम विधि है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, तो इसको लिख सकते हैं ए बराबर थ्री क्यू प्लस आर, क्यों? क्योंकि बी यहाँ पर तीन है। अतः क्या हो सकता है, आर का वैल्यू आर हमेशा शून्य के बराबर या बड़ा होता है और बी से हमेशा छोटा होता है। तो यहाँ पर बी जो है थ्री है तो आर जो है तीन से छोटा होगा और इस तरह से हम कह सकते हैं आर बराबर शून्य एक और दो अर्थात तीन से हमेशा छोटा रहना चाहिए, तो शून्य एक और दो हुआ। इस प्रकार जब हम शेषफल बराबर ज़ीरो लेते हैं तो ए का वैल्यू आता है बी क्यू प्लस आर से थ्री क्यू प्लस शून्य बराबर थ्री क्यू, और आर बराबर जब हम वन लेते हैं तो आता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर बराबर three Q plus one equal to three Q plus वन से आता है इसका value three Q plus one. उसके बाद जब आर बराबर टू लेते हैं तो ए बराबर बी क्यू प्लस are से आता है थ्री क्यू प्लस टू के रूप में। इस तरह से हम कह सकते हैं कि ए का रूप जो होगा या तो थ्री क्यू होगा या थ्री क्यू प्लस वन होगा या थ्री क्यू प्लस टू होगा। अन्य उदाहरण में हम लोग किसी दो संख्या का मसा निकालते हैं। तो मान लिया जाए कि दो संख्या पंद्रह और बीस है तो इनका मसा क्या होगा? तो इसका हल है कि सबसे पहले हम देखेंगे कि कौन संख्या बड़ी है, अर्थात जो बड़ी है उसे ए और जो छोटी है उसे बी मान लेंगे। तो यहाँ पर ए बराबर बीस और बी बराबर पंद्रह हो जाएगा। तो भाग एल्गोरिदम से हम लोग कह सकते हैं कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर बराबर इम्प्लाइज डेट हो जाएगा बीस बराबर पंद्रह गुना एक प्लस पाँच। इसके बाद इम्प्लाइज डेट पंद्रह बराबर पाँच गुना तीन जोड़ शून्य, अतः एच सी एफ बराबर पाँच होगा। आइए इसे एन सी आर टी के उदाहरण संख्या चार से समझते हैं कि किस प्रकार से हम किसी दो संख्या का एच सी एफ निकालते हैं। तो 420 और 130 का एच सी एफ क्या होगा? तो हम भाग एल्गोरिदम से लिख सकते हैं कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर, यहाँ ए बराबर 420 और बी बराबर 130 है। तो इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं कि 420 बराबर 130 गुना तीन जोड़ तीस, एक सौ तीस बराबर तीस गुना चार प्लस दस इम्प्लाइज डेट तीस बराबर दस गुना तीन प्लस शून्य। इस प्रकार इसका जो एच सी एफ है वो दस निकलता है। अब आप एन सी आर टी का प्रश्नावली एक दशमलव एक को आप बना सकते हैं, आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर कोई दिक्कत होगी तो आप हमारा वीडियो देख सकते हैं जिसमें हम प्रश्नावली एक दशमलव एक के सोल्यूशन लेकर आए हैं। इसी के साथ हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता हो तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।